हलो फ्रेंड्स वेलकम टू एवन ट्यूटर दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा महारवारी कोले रांची का यूजी का आपका फर्स्ट जो प्रोविजनल लिस्ट है यानि की कट अफ लिस्ट है कब जारी किया जाएगा फर्स्ट जो कट अफ लिस्ट है उसके आपका एडमिशन कब होगा फिस शकेंड्स कब आएगा फिस कट अफ लिस्ट कब होगा आपका क्लास कब से स्टेट होगा यह सभी लोग देखेंगे हाला कि दोस्तों इसे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था फिर भी बहुत साथ स्टूडेंट्स को बहुत कन्फूज है ने कि फर्स्ट कट अफ लिस्ट कब आएगा सकेंड कब आएगा एडमिशन कब होगा तो इसी के रिलेटेर हम लोग सारा इंफ 20 अगस्त तक दोस्तों यहां देख सकते 20 से 31 अगस्त तक जो कैंडिडियेट मतलब वन्चीत हैं यानि कि जिन्होंने एडिविशन नहीं लिया है उनका एडिविशन फर्म जमा होगा ठीक है उसके बाद दोस्तों 20 अगस्त को यहां देख सकते चांसलर पोर्टल पर मेरिट कॉलेज को भीज देगा मतलब जो भीकालेज मारवारी यह राची उनिवर्सीटि के अंदरमें आते हैं तो चांसलर पोर्टल सभी युनिवर्सी कॉलेज का आपका मैट लिस्ट करेगा और रिलेटेद रिलेटेट को भेज़ेगा जैसे कई राची विमेंस कॉलेज हो गया फिर आपका मारवारी कोलोज हो गया फिर दोस्तों यहां देख सकते हैं 24 से लेके 26 अगर्स तक फिर देख सकेंड जो लिस्ट है वह सताज तारीख के आएगा ठीक है यहां पर देख सकते हैं मैं आपको बता दू देख सकते हैं second selection list to be published online for vacancy only and as wait list by the college मतलब कि दोस्तों आपका 27 अगस्त को admission का second list जारी कर दिया जाएगा फिर यहां देख सकते हैं 28 से लेके 31 अगस्त तक second list के selected candidate का admission होगा फिर दोस्तों यहां देख सकते हैं COVID-19 guideline के अनुसार 1 सितमबर से आपका session अस्टार्ट होगा तो यह है process दोस्तों रांची उन्वर्सिटी यूजी का यानि की under graduation का यह process से कि first list आप देख सकते कब आएगा first list का admission कब होगा second list कब आएगा second list का admission कब होगा session आपका कब से start होगा तो यहां देख सकते हैं दोस्तों total दो ही आपका मतलब कि selection list आएगा ठीक है ध्यान रखिएगा third list नहीं आएगा यहां पर सीधा से कहा गया यह कि अगर second list में भी seat बच जाती है तो third list आ सकता है देख सकते हैं हाला कि हाँ जो third list आता है दोस्तों वह बहुत लेट्स जाता है बतलब कि session आपका start हो भी जाता है classes start हो भी जाते फिर भी आपका second list आता है जिन्होंने first list में admission लिया है second list में admission लिया है तो में भी बहुत लोग होते हैं जो नाम को return कड़ा लेते हैं या यान की TC ले लेते हैं तो seat बच जाती है तो third list जारी कर दिया जाता है ठीक है दोस्तों तो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को जरूर से जरूर लाइक करिएगा ऐसे ही latest वीडियो के लिए आप माँ चैनल को subscribe कर सकते हैं